हम चल रहे हैं कुवत्तिल इसलाम मस्जित के पास यहां पर कुछ बोड लगे वे जहां पर आपको घूलने की जगे बताई गई है कि इस परिसर भी यह जीज़े घूलने की है यहां जो आप दरवाजे से प्रवेश कर रहे होंगे तो यहीं पर बोड लगा हुआ है जहां पर लिखा हुआ है कौतुल इसलाम मस्जित उस बोड पर क्या लिखा हुआ है वो मैं आपको पढ़के सुनाता हूँ कौतुल इसलाम मस्जित अर्था इसलाम की शक्ति मस्जित के नाम से प्रसिद्ध यह ही मारत भारत में इस्थित प्राचीनतम मस्जित है इसके मध्य इस्थित आयतागार सहन के चारो ओर दालान बने हैं जिन में प्रियुक्त खंभे तथा दूसरी वश्ट समागरी मुलता 27 हिंदू एवं जैन मंदिरों को दोहस्त कर प्राप्त की गई थी। इस मज़ित का निर्माड मामलुक वन्शी सुल्तान कुतुबद्दिन एवक ने सन 1193 से 1197 के वीच करवाया। मुख इमारत के सामने पांच विशाल महराबों की पंक्ति बाद में लगाई गई ताकि इसमें इसलामी वास्तुकला की विशेस्ता दिष्ट गोचर हो। इस महराबों पर अंकित धार्मिक लेख जैमितिक एवं अर्बी धंका अलंकरण है। पर इनकी गठन में हिंदू शिल पर अंकित जैमिति अलंकरण का विशुद इसलामी प्रभाव है। तो यह यहां पर लगे बोड में साफ साफ लिखा हुआ है। यह तो आपने वह सुना जो यहां की सिलापटिका पर लिखा हुआ था। लेकिन अंदर प्रवेश करते ही मैंने क्या देखा और मैंने क्या मह यहां पर उल्टे कलर्श और कई जगे यहां पर गाय जो अपने बच्छडे को दूद पिला रही है। उसका भी चित्राप यहां पर बड़ी आसानी से देख पाएंगे। यह सारी चीजे आपको क्या लगता है कि आपने किस ऐसे इसलामिक आर्केटेक में और कहीं पर नहीं यहां पर कई देवी और देवताओं की मूर्ति है जिनको अभी नश्ट कर दिया है। यह वीडियो आपके आख खोल देगा यहां पर किस तरीके से विद्ध्वन्स हुआ है हिंदू और जैन मंदिरों का। यहां पर कई जगे पिलर पर घंटियां बनी हुई हैं जब करने के बाद आप अपने मंद से पूछने को मजबूर हो जाएंगे। यहां पर कई जगे आपको हिंदू देवी देवता मिलेंगे। कई जगे आप यहां पर निर्थ करते हुए मूर्तियां बनाई गई हैं और ऐसे कई सारे मूर्तियां ऐसे कई सारे डिजाइन यहां पर उगेड़े गए हैं जो आपने कहीं न कहीं नहीं हिंदु मंदिरों में, यह फिर हमारे पूराने घरों में जब लकड़ी के दरवाजे हुआ कटते थे तो उन दरवाजों पर ऐसी design बनाई जाती थी लेकिन मैंने आज तक किसी भी ऐसे इसलामिक आर्किटेक में नहीं देखा जहाँ पर इस तरीके से मूर्थियां बनाई गई हो यहाँ पर तो साफ साफ आप देख पाएंगे कि यहाँ पर पिलर पिलगी घंतियां देवी देवताओं की मूर्थियां जिनके चेहरे को कुछ लोगों ने बिगाड दिया है लेकिन सवाल यह है कि क्या मूर्थियों को बिगाड देने से आप सच्चाई को छुपा पाएंगे तो जवाब है नहीं यहाँ पर कई सारे टूरिस्ट गाइड आपको मिल जाएंगे जो आपको एक एक चीज़ अच्छे से समझाएंगे और आप देख गर अपनी आखों पे खुद भरोसा नहीं कर पाओगे कि कैसे 27 हिंदू और जैन मंदिरों के लाशो पर टिका है यह इस्लामिक आर्किटेक हलाकि यह मामला भी कोर्ट में है कि इसको ओफिशली कब अनाउंस किया जाएगा कि यह कुतु मिनार नहीं यह विश्वन अस्तंब था यह विडियो देखने के बाद आपको क्या लगता है कि यह उतुविद्दिन एवग ने बनवाया था या फिर यह कोई मंदिर था जिसका विध्वन्स करके उनका नाम परिवर्तित कर दिया गया है यहाँ पर कुछ ऐसे छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स में जोडने की कोशिश कर रहा हूं जो आपकी समझदारी को बढ़ाने में बहुत जादा मदद करेगी आप यह वीडियो देखिए और अपने आपसे डिसाइड करिए कि यह क्या हो सकता है यह तोडि गए मूर्टियों को बिगार दिये गए चेहरे, धंटियां और कलश यह सब कहा हो सकते हैं किसी ऐसे इसलामिक आर्केटेक में हो सकते हैं अगर हो सकते हैं और आपने देखा है तो comment करके आप ये बताइए कि ऐसा architect किस Islamic structure में है और वो कहां है ये वीडियो बनाने का उद्देश मेरा किसी भी धर्म, प्रांत या जायत के लोगों को आहत करना नहीं है बस मैं हमेशा प्रयास करता हूँ जो सच है वो आप तक पहुंचाया जा सके है